Welcome to Zero Se Genius Tak के इस वीडियो को टेस्ट में आपसे पूछे जाएंगे gk जीएस के 50 से सवालों को। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम एशियाई कौन थे? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रविंद्रनाथ टैगोर। इन्हें 1913 ईस्वी में गीतांजलि के लिए नोबेल मिला था। क्वेश्चन नंबर 2, मछलियों के यकृत के तेल में किसकी अधिकता होती है? यह भी सवाल आपके एग्जाम में आते रहता है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। सही आंसर हो जाएगा option number D, vitamin D. Question number 3, Bharat में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन था? ये सवाल हाल ही के बहुत ही अच्छे लेवल के एग्जाम था, एनटीपीसी एग्जाम, उसमें आया था। सही आंसर हो जाएगा option number D, Lord Ripon. Bharat में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन था? लॉर्ड रिपन। कब लागू हुआ था? अठारह सौ बिरासी ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 4, वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा। ध्यान से देखिए, आंसर आपको समझ आ जाएगा। वस्तु की मात्रा बदलने पर अपरिवर्तित रहेगा डेंसिटी। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, घनत्व। उसके डेंसिटी पे कोई परिवर्तन नहीं होगा, आंसर होगा घनत्व। क्वेश्चन नंबर 5, जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका वेट पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका वेट पे क्या प्रभाव पड़ेगा? आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, परिवर्तनशील रहेगा। परिवर्तनशील रहेगा, उसका वेट परिवर्तनशील रहेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 6, सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? आंसर हो जाएगा option number A, Lord William Bentinck. Question number 7, Bhilai steel plant किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा option number C, Chhattisgarh. Question number 8, Bharat में सेलुलर फोन सेवा कब शुरू हुई? आपको पता है सेलुलर फोन, रिसीवर वाला फोन की शुरुआत कब हुआ था अपने भारत में? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 9, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? ध्यान रखिए, उत्तर भारत। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कानपुर को। क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? उत्तर भारत का मैनचेस्टर कानपुर को और भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अहमदाबाद को। ओके, और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे और करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, भारत में इंटरनेट सेवा की शुरुआत कब हुई? भारत में इंटरनेट सेवा की शुरुआत कब हुई? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के झंडा गीत के लेखक कौन हैं? भारत के झंडा गीत के लेखक कौन हैं? सही आंसर हो जाएगा option number A, Shyamlal Gupta. Shyamlal Gupt. Bharat के झंडा गीत के लेखक कौन है? श्यामलाल गुप्त। क्वेश्चन नंबर तेरह, तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, आपके एग्जाम में आते रहता है। तांबे की गेंद को गर्म करने पर इसका घनत्व पर क्या प्रभाव पड़ेगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घटता है, घटता है। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह, बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ था? ये भी सवाल आपके 2021 के एग्जाम में आया था, तो सवाल इंपॉर्टेंट है। बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा option number A, Lord Curzon के शासनकाल में। कब? तो 1905 ईस्वी में। ठीक, इसके बाद एक और बात हुआ था, क्वेश्चन नंबर पंद्रह को देखिए, बंगाल विभाजन रद्द किसके काल में हुआ था? एक और बात हुआ था यही, बंगाल विभाजन रद्द किसके काल में हुआ था? सही आंसर हो जाएगा option number B, Lord Hardinge द्वितीय के शासनकाल में बंगाल विभाजन रद्द हुआ था। और ये भी सवाल आपसे पूछा जाता है, बंगाल विभाजन रद्द कब हुआ था? तो आंसर आपको पता है 1911 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सोलह, विश्व भारती विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? विश्व भारती विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? सही आंसर हो जाएगा option number B, Rabindranath Tagore. Question number सत्रह, ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है?
ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या प्रभाव पड़ता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, घटता है। ये सभी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, संसार की छत, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसको कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पामीर के पठार को। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का संघ होगा? किस अनुच्छेद के अनुसार भारत राज्यों का संघ होगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद एक के अनुसार। क्वेश्चन नंबर बीस, भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? भारत की प्रथम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन ईस्वी। आगे सवाल है, किसे आधुनिक भारत का जनक के कहा जाता है? किसे आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजा राम मोहन राय को। क्वेश्चन नंबर बाईस, निम्नलिखित में से किसकी स्थापना ज्योतिबा फूले ने किया था? यह भी सवाल आपके एसएससी सीपीओ एग्जाम में आया था। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सत्यशोधक के समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में किए थे। आगे सवाल है, हिंदू, जैन एवं बौद्ध तीनों ही धर्मों का प्रतिनिधित्व करने वाली गुफा कौन सी है? भी भी यही सवाल है, आपके एग्जाम में आते रहता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एलोरा की गुफा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, हमारा भारत महान देश है। एक आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर देना है। हमारा भारत महान देश है, एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number पच्चीस, राजस्थान के किस शहर में पुष्कर मेले का आयोजन होता है? ये सवाल हाल ही के एग्जाम में ये भी सवाल आया था, यानी कि 2021 के एग्जाम में पूछा गया था। अब किस एग्जाम में था ये थोड़ा सा टफ है, लेकिन आपके जो 2021 के प्रतियोगी परीक्षा हुए थे कहीं ना कहीं ये सवाल आया था। सवाल है, राजस्थान के किस शहर में पुष्कर मेले का आयोजन होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अजमेर। आगे सवाल है, संसद के दोनों सदनों को बैठक के लिए आमंत्रित कौन करता है, कौन बुलाता है? संसद के दोनों सदनों को बैठक के, के लिए आमंत्रित कौन करता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रपति जी। और इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? लोकसभा अध्यक्ष। आगे सवाल है, दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? आपके लिए ये भी क्वेश्चन टाइप कर दिया गया है। दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा अध्यक्ष। और प्रेजेंट टाइम में कौन है? ओम बिरला जी। आगे सवाल है, वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? आपके लिए बहुत ध्यान रख के क्वेश्चन को तैयार किया गया है। वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? आंसर हो जाएगा option number B, Om Birla ji. आगे सवाल है, हीनयान महायान किस धर्म से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बौद्ध धर्म। क्वेश्चन नंबर तीस, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जैन धर्म। आगे सवाल है, उन्नीस सौ अंठानवे का परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? उन्नीस सौ अंठानवे का परमाणु परीक्षण कहाँ किया गया? आंसर हो जाएगा option number D, Pokhran, Rajasthan में। आगे सवाल है, टेस्ट ऑफ माय लाइफ नामक किताब किसके द्वारा लिखी गई है? टेस्ट ऑफ माय लाइफ नामक पुस्तक किनके द्वारा लिखी गई है? आंसर हो जाएगा option number A, sixer king Yuvraj Singh के द्वारा। आगे सवाल है, आगरा के लाल किला का निर्माण किसने करवाया था? आगरा के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अकबर के द्वारा करवाया गया था। आगे सवाल है, करो या मरो का नारा, बहुत ही करो या मरो का नारा किसने दिया था भारत छोड़ो आंदोलन के समय 1942 ईस्वी में? आंसर हो जाएगा option number A, Mahatma Gandhi. आगे सवाल है, अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मोहम्मद गजनवी के साथ आया था भारत। मोहम्मद ग, मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आया था। अलबरूनी, सॉरी माफ करिएगा, अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? मोहम्मद गजनवी के साथ आया था। महमूद गजनवी के साथ आया था। ओके, महमूद गजनवी के साथ आया था। ये भी सवाल आपके एग्जाम में आते रहता है। अलबरूनी भारत किसके साथ आया था? महमूद गजनवी के साथ आया था। ओके, आगे सवाल है, इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? मोरक्को यात्री इब्न बतूता किसके समय में भारत आया था? सही आंसर हो जाएगा option number A, Muhammad bin Tughlaq. आगे सवाल है, चंपारण का आंदोलन कब हुआ? चंपारण का आंदोलन कब हुआ? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1917 ईस्वी में। और ये भी सवाल 2021 के एग्जाम में आया था। आगे सवाल है, जन धन योजना की शुरुआत कब की गई? ये भी सवाल आया था। जन धन योजना की शुरुआत कब की गई? आंसर है ऑप्शन नंबर बी 15 अगस्त 2014 को। आगे सवाल है, अंकोरवाट का मंदिर किस देश में स्थित है? अंकोरवाट का मंदिर किस देश में स्थित है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कंबोडिया। आगे प्रश्न है, भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? भारत की यात्रा पर आने वाला प्रथम ब्रिटिश सम्राट कौन था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी जॉर्ज पंचम। आगे प्रश्न है, भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन है? भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का प्रथम राज्य कौन है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी आंध्र प्रदेश। आगे प्रश्न है, अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? अस्त होते समय सूर्य का रंग लाल किस कारण दिखाई देता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। क्वेश्चन आगे है, देश में सबसे पहले सूर्योदय किस राज्य में होता है?
सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अरुणाचल प्रदेश। आगे सवाल है, भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? भारत का न्यायिक सलाहकार कौन होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महान्यायवादी। कौन होते हैं जी? महान्यायवादी। प्रेजेंट टाइम में कौन है? के के वेणुगोपाल। आगे सवाल है, सर्वे शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? सर्वे शिक्षा अभियान का संबंध किससे है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्राथमिक शिक्षा से। आगे सवाल है, दक्षिण भारत में वैष्णव धर्म का प्रचार किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अलवार के संतों ने। आगे प्रश्न है, राज्यपाल की नियुक्ति की न्यूनतम आयु सीमा क्या है? आपको राज्यपाल बनना है तो आपका न्यूनतम आयु सीमा क्या होना चाहिए? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 35 वर्ष। आगे सवाल है, भारत में पहला डाक टिकट किस वर्ष जारी किया गया? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अठारह सौ बावन ईस्वी में। आगे सवाल है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में टी पद का संबंध किस खेल से है? टी पद का संबंध किस खेल से है? सही आंसर हो जाएगा option number D, golf. Question number 50, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए, आपको निश्चित फायदे होंगे। सही आंसर है option number D, Vatican City. तो आपके लिए एक सवाल आएगा, जो ये सवाल तो पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछा गया था, सिखों के प्रथम गुरुजी कौन थे? आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिए थे। आप सभी को कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राइट आंसर हो जाएगा option number B, Guru Nanak Dev. तो आपके लिए एक सवाल है फाइनली, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में लिख देना है क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। अपना ध्यान रखिए, खुश रहा करिए, आप रेगुलर पढ़ाई करिए, आपको सफलता एक दिन में नहीं लेकिन एक दिन जरूर मिलेंगे, लगे रहिए। मिलता हूँ फिर, जय हिंद, जय भारत।